तो Infinix दो स्मार्टफोन इंडिया में लांच करेगा Infinix Note 7 और Infinix Note 7 Lite तो इस वीडियो में मैं आपको Infinix Note 7 Lite के बढ़ में बताऊंगा अगर आप Infinix Note 7 दोबार में जानना चालते हैं तो ओ वीडियो आपको आई बटेर में मिल जाएगा आप जाके देख सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Infinix Note 7 Lite में आपको क्या का फिचेश मिलेगा ये फोन इंडिया में का लांच होगा और कितने प्राइज में लांच होगा पूरा डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगा तो Infinix Note 7 Lite बहुती कम ब्राइज में लांच होगा और यहाँ पर आपको बहुती बड़े बड़े फिचेश मिलेगा अगर आप एक बड़े स्मार्पून खरीदना चाहते हैं बहुती कम बजट में और यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहले बात करते हैं इसका डिजाइन एंड बील्ड क्रोर्टी आप इसका डिजाइन देख सकते हैं ऐसा आपको डिजाइन मिल जाएगा और यहाँ पर आपको बैक साइड में प्लास्टिक बोड़ी देखने को मिलेगा और यह फोन आपको दो तिन भरियन कलर में मिलेगा डिजाइन की इसाब से अच्छा है तो डिस्पेले की बात करते हैं यहाँ पर आपको 6.6 इंच का एक HD प्लास डिस्पेले मिलेगा जो IPS डिस्पेले होगा होट डिस्पेले में आपको 5.6 कैमरा मिल जाएगा यहाँ पर आपको फुल HD डिस्पेले नहीं मिलेगा अगरान अच्छा है उदना भी बड़िया नहीं है पर अच्छा है यहाँ पर आपको fingerpin back side में देखने को नहीं मिलेगा यह side mountain fingerpin होगा बंदब phone के side में आपको fingerpin मिल जाएगा आपको पता है smartphone का price बढ़ गया है lockdown उड़ने के बाद आप कोई भी smartphone खड़ी देंगे तो वो smartphone आपको पहले के price में नहीं मिलेगा तो मेरे channel में आपको एक video मिल जाएगा जहाँ पर आपको मिलेगा पहले smartphone का price और अभी smartphone का price उस video का link आपको i button में मिल जाएगा आप जाके देख सेकते तो camera की बात करते हैं यहाँ पर आपको back side में quad camera setup देखने को मिलेगा जो main camera होगा और 40mm camera होगा दूसरा होगा टू मेंसल का depth sensor camera तिसरा होगा टू मेंसल का macro lens I think macro lens होगा अभी confirm नहीं वहाए और चोहता जो camera होगा ओ अभी दर confirm नहीं वहाए मुझे लगता है low light sensor होगा जैसे आपको influence hot 8 में आपको low light sensor मिला था मुझे लगता है यहां भी आपको एक low light sensor मिलेगा और font में आपको 8 मेंसल का silvy के आणों मिलेगा जो आपको display के अंदर देखने को मिलेगा फोर्ससर की बात करते है यहां पर आपको midiatek helio p22 chip से मिल जाएगा जो octa को 2.0 GHz ता आएगा 4GB का एडाया मिलेगा और 120 GB इंट्रिमोर मिलेगा और external memory आप 2 TV तक यूज़ कर सकते है जो बहुत ही बड़िया बात है और यहां पर आपको fast charger नहीं मिलेगा आपको slow charger मिलेगा यहां पर fast charger मिलता तो बहुत ही बड़िया होता क्यूंकि 5000 इमेज का battery चार्ज होने में धाई-3 घंटा लग जाएगा तो phone करिदने से पहले यह आपको ध्यान में रखना होगा कौन सा smartphone कितने बड़िया है डीपेंड करते है उसका price अगर आपको कम price में बहुत ही बड़िया features मिले तो वह phone बहुत ही बड़िया phone होता है तो price की बात करते हैं इंडिया में अभी तक confirm नहीं हो आए पर लिक के मुतावित यह phone आपको इंडिया में 1000 के अंदर में मिल जाएगा तो exact price यह phone आपको 7499 रुज में मिल सकता है तो अभी confirm जानने के लिए आपको launch date तक wait करना होगा अभी देखना है इसका performance कैसा है तो यह जानने के लिए आपको launch date तक wait करना होगा और इस phone के बारे में आपका कोई भी question है आप मुझे comment में पूछ सकते है वीडियो को please like करें देना अपने दोस्तों को share करें आप smartphone और technology related और भी वीडियो देखेना चाहते है तो में चैनल को please subscribe कर देना क्योंकि आपका subscribe मुझे बहुत ही motivate करता है तो please support करना तो फिर से मुलाकत होगी एक नए वीडियो के साथ अच्छे से रिए सबको अच्छे रेखिए जैए दुनिया हिला दी एक virus ने जिसका नाम कोरोना हिंदोस्तानी कहता इससे डरोना